नमस्कार मित्रों, मैं Dr Sachin Chittawar हमेशा की तरह आपके समक्ष कोई ना कोई नया विषय लेकर उपस्थित होता हूं। आज मैं मेवाड़ की राजधानी महाराणा उदय सिंह की नगरी उदयपुर में हूं। एक संगोष्ठी में भाग लेने आया था। Bhopal से लगभग एक घंटे की ही फ्लाइट है और ये शहर भी कुछ Bhopal की तरह ही है, हिली है, प्राकृतिक प्राकृतिक छटाएं हैं और उसके साथ साथ ऐतिहासिक कहानियां हैं, किस्से हैं जो कहीं ना कहीं आपको महाराणा और महाराणा प्रताप के बारे में भी बताती हैं। तो इस पावन भूमि में आने पे बड़ा ही अच्छी अनुभूति हो रही है, पर सोचा कि क्यों ना ये जो अपना सिलसिला है इसको जारी रखा जाए और ये सिलसिला टूटना नहीं चाहिए। तो इसी कड़ी में आज का विषय मैंने सोचा यहीं से आपको प्रस्तुति दी जाए। क्या होता है कि हमने आहट के बारे में बात करी थी कि ऐसी क्या-क्या चीजें हैं जो मधुमेह की आहट कहलाती हैं, पर फिर मैंने सोचा कि एक बहुत महत्वपूर्ण विषय रह गया है, वो है कि ऐसे कौन से लोग हैं जिनको मधुमेह होने की संभावना ज्यादा होती है। अब टाइप वन और टाइप टू Diabetes के बारे में भी हम बात कर चुके हैं। तो जो टाइप वन Diabetes होती है उसकी संभावनाएं बहुत सीमित सी होती है कि अगर आपको टाइप वन Diabetes है तो आपके बच्चों में टाइप वन Diabetes होने की संभावना पाँच से छह परसेंट रहेगी। अगर माँ बाप दोनों टाइप वन डायबिटिक हैं तो उनके बच्चों को भी टाइप वन Diabetes होने की संभावना छह से आठ परसेंट होगी। अब दो जुड़वा भाई बहन हैं या जुड़वा भाई हैं तो दोनों में भी संभावना जो है टाइप वन की चार से छह परसेंट के बीच में आंकड़े आते हैं। पर टाइप वन Diabetes की जो आहट है, या ये कह सकते हैं कि रिस्क फैक्टर्स हैं, आहट के बारे में नहीं, हम रिस्क फैक्टर्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो बहुत ज्यादा सीधा-सीधा संबंध आनुवांशिक और बाकी सब चीजों से टाइप वन Diabetes में नहीं है। पर बात जब आती है टाइप टू Diabetes की, <clears throat> आपको मालूम ही है टाइप टू Diabetes सौ में से पंचानवे लोगों को आप बोलेंगे तो टाइप टू Diabetes है। लोग पूछते हैं ना कि मेरे टाइप वन है कि टाइप टू है, कहीं ना कहीं जानकारी का धुंधलका होता है तो लोगों को लगता है कि हाँ भाई ये हमारी टाइप वन है कि टाइप टू है। तो आपको एक सुक्ति देता हूं कि सौ में से पंचानवे लोगों को टाइप टू Diabetes है। और जो ये टाइप टू Diabetes है इसके बहुत से कारण हैं। सबसे मुख्य कारण इंसुलिन रेजिस्टेंस है जो कि मोटापे की वजह से होता है।
फिर कुछ लोगों में इंसुलिन की कमी है, कुछ लोगों में मिश्रित रूप है, इंसुलिन रेजिस्टेंस भी है और इंसुलिन की कमी भी है। पारिवारिक कुछ जेनेटिक डिफेक्ट्स हैं, कुछ चीजें हैं, तो ये सब चीजें मिलकर आपके रिस्क फैक्टर्स बन जाते हैं। और जब रिस्क फैक्टर्स की बात होती है तो हमेशा ध्यान रखिए टाइप टू डायबिटीज के बारे में मुख्य तौर पे बात होगी। तो अब बात आती है कि doctor साहब ऐसे कौन से रिस्क फैक्टर्स हैं जो हमें पहले से ही पता चल जाए और हम पहले से ही तैयार रहें। तो सबसे पहले इंसान को जो शुरुआत होती है जीवन की, वो तो जन्म से होती है। मैंने आपको हमेशा बताया ना, जब हम लोग अपने इंस्टीट्यूट में थे तो हमारे जो प्रोफेसर मैडम थी वो हमेशा हमें बाध्य करती थी कि भाई हिस्ट्री ले रहे हो, मरीज के doctor हिस्ट्री लेते हैं ना, तो हिस्ट्री ले रहे हो तो हमेशा पूछो कि जन्म के समय वजन कितना था। तो हम लोग बड़े हंसते थे कि भाई अब तो उम्र का तकाजा है, पर मैडम हमेशा बहुत ज्यादा हमें फोर्स करती थी कि पूछना ही पड़ेगा। आज का महत्व समझ में आता है कि जन्म के समय अगर वजन आपका तीन चार किलो, चार किलो से अधिक हो, जिसको हम मैक्रोसोमिया कहते हैं ना, वक्त और समय के हिसाब से बड़ा बच्चा, तो ऐसे बच्चे में जड़ों में ही डायबिटीज आ जाती है, जड़ों में ही मोटापा आ जाता है, जड़ों में ही इंसुलिन रेजिस्टेंस आ जाता है और इसी के कारण डायबिटीज होने की संभावना बढ़ जाती है। तो जन्म से ही, मां की कोख से ही डायबिटीज की शुरुआत हो जाती है। इसलिए जरूरी है कि गर्भावस्था के दौरान महिला अपने आ, शुगर को बहुत अच्छा नियंत्रित करे, एक अच्छे हार्मोन रोग विशेषज्ञ endocrinologist को दिखाए और वो आपकी शुगर एक पैमाने में बांध कर रखें, तो आपका भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और आपके भविष्य का भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। भविष्य सुरक्षित और सुनिश्चित करना हर आदमी चाहता है, तो भविष्य सुनिश्चित करने के लिए आपको ये प्रयास करने होंगे और अपना शुगर बहुत अच्छा करना होगा। तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए। और फिर बात आती है कि ठीक है, हमने बर्थ के समय अपना वजन देख लिया, बर्थ के समय वजन हमारा ढाई तीन किलो था, अब उससे ज्यादा नहीं हुआ, बहुत ही अच्छी बात है। फिर हम बच्चों का ध्यान रखें कि उनको सामान्य से अधिक मोटा ना होने दें। कैसे पता चलेगा कि बच्चा हमारा मोटा है, सामान्य है? ये कैसे पता चलेगा कि आप अपने बच्चे का, आजकल ग्रोथ चार्ट्स आते हैं, उसमें वेट वाले भी चार्ट आते हैं, अपने doctor को बोलिए आप कि वेट चार्ट वाला आप ग्रोथ और वेट का चार्ट कर दीजिए और उसमें पता चलेगा कि परसेंटाइल वजन कितना ज्यादा है। अगर बच्चा पचासी परसेंटाइल से ऊपर है, ऐसे ग्रोथ चार्ट्स भारतीय बच्चों के लिए भी है, अब अपने doctor से जरूर पूछिए।
पचासी परसेंट से ऊपर है तो ओवरवेट कहलाएगा और पंचानवे परसेंट से ऊपर है तो वो मोटापा कहलाएगा। जब भी मोटापा होगा या ओवरवेट होगा आपको सतर्क हो जाना है और उसको बच्चे को बढ़िया पोषक तत्व अच्छे देने हैं, क्योंकि अति पोषण भी कुपोषण ही है। मोटापा भी बीमारी का धुंधलका है, शुरुआत है, आज नहीं तो कल मधुमेह जैसी बीमारी होने लगती है। इसलिए अगर आपका बच्चा सामान्य से अधिक मोटा है, ग्रोथ चार्ट में देखिए, वेट वाले चार्ट में देखिए, पचासी परसेंटाइल से ऊपर है तो ओवरवेट है, 95% से ऊपर है तो वो ओबीज है। तो वहां पे वजन कम करना बहुत जरूरी है। फिर मैं आपको हमेशा ही बताता हूं कि आप गर्दन देखिए, मस्से हैं, बाकी सब चीजें भी आपको देखनी होगी। तो ये बच्चों वाली बात हो गई। प्रौढ़ावस्था में आते आते कई बार क्या होता है कि प्रौढ़ावस्था अपने आप में एक प्राकृतिक रूप से तनाव की स्थिति होती है। तो इस स्थिति में बहुत सी बीमारी जो कि कहीं कहीं थोड़ी बहुत छुप कर रहती है, या कह सकते हैं कि आपको कहीं ना कहीं पर्दों के पीछे छुपी रहती है, वो उभर के आने लगती है। तो ऐसी बीमारी में भी आपको ऐसे समय में भी बहुत ध्यान रखना है कि आप आदर्श वजन के साथ रहें और उसके साथ ही आप बिल्कुल अपना जीवन का निर्वाह करें। फिर बहुत सी बातें आती हैं कि और क्या-क्या कारण है उम्र के, इसमें उम्र के दूसरे पड़ाव में। कहते हैं ना 40 के बाद जो भी शुगर बढ़ती है तो वो टाइप 2 डायबिटीज होती है। तो कुछ हद तक ये सही भी है। 40, 50, 60, 70 साल की उम्र में कहीं ना कहीं प्राकृतिक तौर पे आपकी शुगर सामान्य से अधिक होने लगती है। फिर आप देखते हैं कि खाली पेट शक्कर कराते हैं तो शुरुआती दौर में बहुत से लोगों की, जो सामान्य लोग रहते हैं, उनकी शक्कर 70, 80, 90 ऐसी आएगी। पर भी जब भी ये खाली पेट की शक्कर 95 के ऊपर बढ़ने लग जाए, मित्रों एक बहुत अच्छी सुक्ति है, 95 के ऊपर अगर आपकी खाली पेट शक्कर आ रही है 100 से कम है तो डायबिटीज तो नहीं कहलाएगा, पर डायबिटीज की शुरुआत कहला सकता है। आपको सतर्क हो जाना चाहिए कि ये है रिस्क फैक्टर, भविष्य में डायबिटीज हो सकता है। क्योंकि लिवर में आजकल सभी के लिवर बड़े हुए हैं, जिसका भी देखो कि आप सोनोग्राफी कराओगे तो फैटी लिवर मिलेगा। तो फैटी लिवर शुरुआती दौर की डायबिटीज का एक रिस्क फैक्टर है। तो आपका 90-95 शुगर आती है तो आप सतर्क हो जाइए। 100 के ऊपर शुगर गई तो वो एक इंपेयर्ड फास्टिंग ग्लूकोज IFG कहलाता है। तो आप ये कहेंगे doctor साहब आप तो बहुत टेक्निकल बातें कर रहे हो, पर इंपेयर्ड फास्टिंग ग्लूकोज के बारे में हमको सबको मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये एक डायबिटीज की पहले की स्थिति है जिसको हम कहते हैं प्री डायबिटीज। और ये 100 से 125 तक अगर खाली पेट शुगर आ रही है तो हम उसको इंपेयर्ड फास्टिंग ग्लूकोज कहेंगे। ये वो दौर है जहां पे आपको बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, बहुत सारी परेशानियां हो सकती हैं। इसी दौर में आंखों का पर्दा, गुर्दा, पैरों की नसें, जिसको हम माइक्रोवेस्कुलर कॉम्प्लिकेशन कहते हैं डायबिटीज का, वो उनकी शुरुआत हो सकती है। तो इस समय संभलना होगा। अगर आपकी शुगर 126 या उससे ऊपर आ गई तो डायबिटीज कहलाएगा, पर 125 के अंदर है, 100 से ऊपर है और 125 के अंदर है तो वो इंपेयर्ड फास्टिंग ग्लूकोज कहलाएगा।
वैसे एक स्थिति होती है कि भोजन के बाद शक्कर हम देखते हैं। क्या होता है कि जो खाली पेट शक्कर है ना, वो बताती है कि आपके लिवर में कितना इंसुलिन रेजिस्टेंस है। वैसे ही भोजन के बाद की शक्कर आपको ये बताती है कि आपकी जो वसा में, मैं हमेशा कहता हूं ना कि शुगर की खपत दो ही जगह होती है, एक मांसपेशियों में होती है कि हमें डायबिटीज नहीं है पर डायबिटीज होने की संभावना है, और ये धुंधलका है जो कहीं ना कहीं आपको डायबिटिक बना देगा। इस चीज का ध्यान रखते हुए हमें काम करना पड़ेगा। ये भी एक रिस्क फैक्टर है। बहुत से लोग कोलेस्ट्रॉल की जांच कराते हैं। कोलेस्ट्रॉल की जांच कराते हैं तो हिंदुस्तान में कोलेस्ट्रॉल की जांच होती है तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ आता है। बोलते हैं डॉक्टर साहब सब कोलेस्ट्रॉल ठीक है, टोटल कोलेस्ट्रॉल भी ठीक है, जो अच्छा वाला कोलेस्ट्रॉल है एचडीएल वो भी लगभग 35 तक आ रहा है, पर ये ट्राइग्लिसराइड नहीं मालूम क्यों 300-400 आ रहे हैं। डॉक्टर साहब बताइए इसमें क्या करें। तो ये जो ट्राइग्लिसराइड का बढ़ना है ये भी एक रिस्क फैक्टर है कि आपको मोटापा है। अगर मोटापा है तो और डबल हो गया। फैमिली हिस्ट्री है, परिवार में किसी को डायबिटीज है, वो भी एक रिस्क फैक्टर हो गया। और इसके साथ साथ अगर शुगर भी थोड़ा सा बॉर्डर लाइन है, इम्पेयर्ड फास्टिंग ग्लूकोज है, खाली पेट 100 के ऊपर है, भरे पेट 140 के ऊपर है, तो ये कहीं ना कहीं मधुमेह होने का रिस्क फैक्टर है। तो इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे ज्यादा आपको बोलेंगे कि मोटापे के बारे में कैसे पता करें, तो मोटापे के लिए दो प्रकार का मोटापा होता है, पुरुषों जैसा मोटापा और महिलाओं जैसा मोटापा। पुरुषों जैसा मोटापा पेट के आसपास होता है, तोंद बढ़ने लगती है। महिलाओं का मोटापा थोड़ा सा पुट्ठों के आसपास होता है, तो वो गायनोकॉइड ओबेसिटी कहलाती है। तो जो पुरुषों वाला मोटापा है वो अगर महिलाओं में या पुरुषों में दोनों में होने लग जाए तो वो जो विसरल फैट है, चमड़ी के नीचे वसा हो कोई परेशानी नहीं है, पर अगर पेट में वसा हो, पेट की चर्बी बढ़ जाए तो वो सबसे खतरनाक है। तो उसको नापने के लिए क्या करना होता है, आपको अपना वेस्ट सरकमफ्रेंस, आपको अपनी कमर नापनी होती है। वेस्ट सरकमफ्रेंस 80 से 90 के बीच का क्राइटेरिया मेल फीमेल का, इससे ज्यादा हो हिंदुस्तान में तो आपको संभावनाएं बढ़ जाती हैं मधुमेह होने की, तो वो एक रिस्क फैक्टर हो जाता है। बीएमआई जिसको कहते हैं ना हाइट और वेट के हिसाब से, हाइट हम सेंटीमीटर्स में नापते हैं, वेट किलो में नापते हैं। तो बीएमआई का क्राइटेरिया ये है कि हिंदुस्तान में अगर 23.7 से ऊपर बीएमआई हो जाए तो आप ओवरवेट हो जाते हो, और लगभग 27 के ऊपर आ जाए तो आप ग्रेड 1 ओबेसिटी हो जाते हो, और 30 के ऊपर ग्रेड 2 और 35 के ऊपर सीवियर ओबेसिटी हो जाता है। पश्चिम में ये क्राइटेरिया थोड़े से आगे है, वहां लगभग 40 के ऊपर आप सीवियर ओबेसिटी के क्राइटेरिया में आते हो। तो हम लोग दुबले हैं पर ज्यादा मोटे हैं, हम लोग की तोंद इतनी बड़ी नहीं है पर भी diabetes होने की संभावना, मधुमेह होने की संभावना हमारे अंदर ज्यादा है। तो हमारे रिस्क फैक्टर्स भी जल्दी आ जाते हैं।
तो ये मोटापा भी एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है। आपके घर में अगर डिलीवरी हुई है, आपके स्वयं की भी आप महिला हैं, आपके पिछले बच्चे के समय आपको शुगर हुआ है, तो इसको कहते हैं जेस्टेशनल Diabetes, गर्भावस्था के दौरान होने वाला Diabetes. तो जिसको भी गर्भावस्था के दौरान Diabetes, आपको मालूम ही है कि डिलीवरी के बाद वो ठीक हो जाता है। तो डिलीवरी के बाद जो ठीक हो जाता है, फिर भी आप रिस्क फैक्टर आपका बढ़ जाता है। तो जिसको भी गर्भावस्था के दौरान Diabetes हुई है, जिसको भी बच्चा ऐसा हुआ है जिसका वजन चार किलो से अधिक है, तो मान के चलें उस बच्चे को भी Diabetes होने की संभावना ज्यादा है और आपको भी Diabetes होने की संभावना ज्यादा है। इसके अलावा बातें फिर बहुत सारी आ जाती हैं कि परिवार में किसी को Diabetes है, पिताजी को Diabetes है, माताजी को Diabetes है, तो लोग बोलते हैं ना सब हमारे यहाँ तो Diabetes आनुवंशिक है। कुछ हद तक मैं कहूंगा कि ये सही नहीं है। मैं हमेशा कहता हूं कि संस्कार परिवार में चलते हैं, जीन्स परिवार में भी चलते हैं, पर Diabetes के जो संस्कार मुख्यतः संस्कार ही चलते हैं। जो खान पान के तरीके हैं, जो आचार व्यवहार है, वो आपको सुधारना होगा, क्योंकि वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन जाते हैं और दूसरे से तीसरे जनरेशन जाते हैं। तो ये सिलसिला कहीं अगर रोक देंगे जागरूकता से, तो ये चीजें बहुत सफलता की ओर लेकर जाएगी। सफलता स्वास्थ्य के तौर पे मिलेगी और स्वास्थ्य से बड़ा कोई गहना नहीं है। कुछ लोग जो शराब लेते हैं, कुछ लोग जो स्मोकिंग करते हैं, उनको भी मैं आगाह करना चाहूंगा कि सीमित दायरे में सब जायज है। स्मोकिंग के लिए तो मैं हमेशा कहूंगा कि इसे छोड़ देना चाहिए, क्योंकि इससे भी इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है, मोटापा बढ़ता है, कहीं ना कहीं इस बीमारियों की शुरुआत हो जाती है। इसीलिए हमेशा की तरह बात यह आती है कि जो रिस्क फैक्टर्स हैं, ये जो हमने देखे रिस्क फैक्टर्स जिसके बारे में हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, ये अगर आपके जीवन में हैं तो हमें क्या करना चाहिए। हमें एक आदर्श जीवन शैली अपनानी चाहिए, हमें नियमित व्यायाम करना चाहिए, खान पान में संयम बरतना चाहिए और टेंशन तनाव बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं ना, चिंता चिता है, तो चिंता जिसने छोड़ दी और जो बिंदास होकर अपने कर्तव्यों को निभाएगा, उसे भविष्य में मधुमेह नहीं होगी। और हम सब चाहते हैं कि हमारे जीवन में खुशियां आच्छादित रहें, पुष्पों की तरह पुष्पित और पल्लवित हों और हरियाली छाती रहे। हमेशा जीवन में खुशियां हमारे को घेर के रखें और दुखों को हम दूर करें। इसलिए हमेशा चाहते हैं हम कि जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो दुखों में ना लगे, सुखों में लगे। इसलिए मोटापा कम करिए और दुबले पतले बनिए, आकर्षक बनिए, क्योंकि शारीरिक सौंदर्य और मेटाबॉलिक सौंदर्य, मेटाबॉलिक सौंदर्य मतलब ब्लड प्रेशर, शुगर, मोटापा, मधुमेह, हाइपरटेंशन, हार्ट डिजीज, ये सारी बीमारियां मेटाबॉलिक सौंदर्य में आ जाती है। तो फिजिकल और मेटाबॉलिक ब्यूटी समानांतर चलती हैं।
एक बढ़ती है तो दूसरी भी बढ़ती है, एक घटती है तो दूसरी भी घटती है। तो फिजिकल ब्यूटी आप बढ़ाकर रखिए तो मेटाबॉलिक सौंदर्य भी बढ़ेगा, मेटाबॉलिक सौंदर्य बढ़ेगा तो आपका जीवन चिर यौवन और चिरायु जीवन की तरफ आगे बढ़ेगा। आशा है आपको ये मेरी बात समझ में आई होगी और इन रिस्क फैक्टर्स को पहचान कर आप इनको अलग करेंगे अपने जीवन से और सही निर्णय लेंगे जिससे जीवन में खुशियां बनी रहेगी। धन्यवाद।